नमस्कार, आप देख रहे हैं mau tak और हम इस समय मौजूद हैं मधुबन विधान- विधानसभा के बंधनपुर में। आज जो कार्यक्रम था इनका अ, यहाँ पे जूही सिंह जी का कार्यक्रम था और उस कार्यक्रम में शामिल हुए हैं अ, पूर्वांचल के नहीं प्रदेश के अगर देखे जाएं तो दिग्गज गायक बिरहा गायक सुरेंद्र यादव जी और अ, सांस्कृतिक प्रकोष्ठ के प्रदेश सचिव भी हैं। आइए इनसे बात करते हैं और जानते हैं। सर, सबसे पहले तो बंधनपुर क्षेत्र में आपका स्वागत है हमारे चैनल के माध्यम से।
बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल को।
अ, सर, ये जो कार्यक्रम कराया गया था आज, क्या लगता है आपको 2022 किस तरह से लड़ेंगे आप लोग?
2022 में हम लोग बड़ी मजबूती से लड़ेंगे। हर जात धर्म मजहब के लोग एक साथ होकर के अखिलेश यादव जी के साथ में चल दिए हैं। राजभर जी का गठबंधन हो गया, चौहान जी का गठबंधन हो गया, सारे छोटे छोटे दल, यहाँ तक कि शिवपाल जी का भी गठबंधन हो गया, सारे छोटे छोटे दल मिल रहे हैं। और 2022 में योगी सरकार को प्रदेश की जनता हटाना चाहती है। पूछिए क्यों तो मैं बताऊं।
क्यों?
बेरोजगारी चरम सीमा पर, महंगाई चरम सीमा पर। अखिलेश यादव ने सारी सुविधा दिया था, लैपटॉप, टैबलेट, वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन, समाजवादी पेंशन। योगी सरकार ने सबको बंद कर दिया। मैं तो बड़े दावे के साथ कहता हूं, आप पत्रकार हैं, अगर एक शब्द गलत बोलूंगा तो आप हमें जवाब दीजिएगा। कन्या विद्याधन दिया था अखिलेश यादव ने। बड़े बेधड़क से कहना चाहता हूं कि क्या अखिलेश यादव ने किसी यादव के ही बेटी को दिया था? शर्म नहीं आती? उसको भी बंद कर दिया योगी सरकार ने।
तो ये भी तो दे रहे हैं, राशन दे रहे हैं, अभी तेल बांटना शुरू कर दिया, अभी चना दिया, उसके साथ नमक दिया है, वैक्सीन भी दिया है उन्होंने, गैस सिलेंडर बांटा है पूरे गरीबों को जिनके आंखों में धुआं लगते थे।
एक एक राजा था, मंत्री ने कहा कि आपके राज की जनता बहुत नाराज है। राजा ने कहा कि जनता नाराज है, एक दिन मंत्रिमंडल का बैठक बुलाओ। मंत्रिमंडल की बैठक बुलाया मंत्री। राजा ने कहा कि एक जिंदा मुर्गा मंगवाओ। मंत्री ने जिंदा मुर्गा मंगवाया और राजा ने उसकी दोनों पांख को तोड़ दिया। कहा इसकी दाना छीटो, ये सब साले दाने पर हैं, पंख टूट गई, वो मुर्गा दाना चूंग रहा था। यही ये जनता है, दाना चूंग रही है, लेकिन लाचार है। अखिलेश ने जो दिया वो भारतीय जनता पार्टी ने नहीं दिया। एक सवाल मैं आपसे पत्रकार है पूछना चाहता हूं, जो मोदी जी ने कहा था कि मेरी सरकार आएगी, पंद्रह लाख रुपए हर आदमी को देंगे, क्या पत्रकार है एक बार भी सवाल करते हैं कि क्यों नहीं दिया?
तो गृह मंत्री नहीं, सवाल पूछा गया था गृह मंत्री से तो उन्होंने कहा वो जुमला था।
ये जुमला तो जुमलेबाजी पर नहीं न चलेगी। अब जनता जाग चुकी है, जुमलेबाजी कब तक चलेगी? कहा था मोदी जी ने दो करोड़ नौजवानों को नौकरी देंगे, कहा नौकरी गई? कुछ नहीं दिया। जुमलेबाजी तो है इन लोगों की, अखिलेश यादव की जुमलेबाजी नहीं है। अखिलेश यादव जो कहता है वो करता है। और 2022 की जनता जाग चुकी है। मंदिर मस्जिद का मुद्दा इन लोगों का चल रहा है। अब तो अयोध्या के मंदिरों ने और अयोध्या के संतों ने ऐलान करके कह दिया है कि 2022 में अखिलेश आने वाले हैं, योगी जी जाने वाले हैं।
बट वो तो कह रहे हैं कि हमने भैया इतना काम किया है और 2022 में हम सरकार बना रहे हैं। ये जो लाल टोपी में गुंडा घूम रहे हैं samajwadiparty के, ऐसा भी कहते हैं वो।
अखिलेश यादव जी ने कह दिया कि जब ट्रेन आती है और जब लाल रंग का फरमान जारी होता है तो ट्रेन रुक जाती है। ये खतरे के निशान की घंटी है। मोदी सरकार, योगी सरकार, तुम जाने वाले हो। संदेश है, यह लाल टोपी से डर रहे हो। लाल रंग तो हमारे खून में भी है, लाल रंग तो भारतीय तिरंगे में है। यह क्रांति की पहचान है लाल रंग। और लाल टोपी से 2022 में योगी और मोदी प्रदेश और देश से जाएंगे और मुख्यमंत्री प्रदेश के अखिलेश यादव बनेंगे।
क्या लगता है जितनी दिक्कतें हैं samajwadiparty बता रही है कि बहुत सारी दिक्कतें हैं, samajwadiparty की सरकार बनते ही क्या दिक्कतें खत्म हो जाएंगी क्या?
कौन सी दिक्कत बताइए?
जैसे आप बता रहे हैं कि अब samajwadiparty के लोग और बहुत सारी चीज़ें हैं कि बेरोजगारी बहुत है, ये चीज़ महंगाई बहुत है, तो क्या samajwadiparty की सरकार बनेगी तो खत्म हो जाएगा सब?
सब खत्म हो जाएगा, खत्म हो जाएगा।
ऐसा कौन सा ऐसा कौन सा मंत्र है samajwadiparty के साथ?
अखिलेश यादव ने कहा है कि खजाने में जो रुपया पैसा है सब भारतीय जनता पार्टी के लोग लूट रहे हैं और वही पैसा मैं जनता पे खर्च करूंगा। सरकारी खजाने का जो रुपया है वह सब जनता के ऊपर मैं खर्च करूंगा और अगर धन की कमी होगी तो samajwadiparty अपने कोष से रुपया दे करके और जनता के हित में काम करेगी। अखिलेश यादव का फरमान है। अखिलेश यादव ईमानदार आदमी है, वो झूठ नहीं बोलता।
samajwadiparty के कह रहे हैं कि बीजेपी वाले पैसा लूट रहे हैं और कल ईडी का छापा samajwadiparty के यहाँ पड़ रहा है, मतलब ये बात समझ में नहीं आ रही है।
ये है कि samajwadiparty के नेताओं पर, कार्यकर्ताओं पर ईडी का छापा डालो, ये डर जाएंगे और जब डर जाएंगे तो ये samajwadiparty का प्रचार नहीं करेंगे। लेकिन योगी और मोदी के फरमान से और आईडी से ये समाजवादी कभी डरने वाला नहीं है। हिम्मते मर्द मद्दते खुदा किसी शायर ने लिखा है कि प्रचंड ज्वाला बन सकती है एक छोटी सी चिंगारी भी और क्रांति दीप जला सकती है एक बुढ़िया बेचारी भी। अखिलेश यादव की फौज तैयार है और 2022 में योगी को फिर सरंगी लेकर के मठ पर बजाना पड़ेगा, घंटा बजाना पड़ेगा और देश और प्रदेश में राज होगा। माननीय अखिलेश यादव जी का पत्रकार साहब, आप पत्रकारिता करते हैं, ये भी आप सवाल आपको करना चाहिए कि मोदी ने जो कहा वो किया नहीं, अखिलेश ने जो कहा वो किया।
मगर नेताओं को तो हम बात करें, देखिए भाषण तो बहुत दिए जाते हैं, चुनाव के समय वादे तो बहुत किए जाते हैं, मगर सभी पार्टियों की सरकारें रही हैं यहाँ पे, वादे तो बहुत किए जाते हैं, मगर सरकार बनने के बाद सभी लोग पैंतरा बदल लेते हैं। ऐसा samajwadiparty के साथ भी हो सकता है क्या?
कुछ नहीं, अखिलेश यादव जी ने कहा है किया है। अखिलेश यादव के करनी और कथनी में अंतर नहीं है। कह तो दिया मैंने आपसे, क्या नहीं दिया प्रदेश की जनता के लिए।
कन्या विद्याधन दिया, महिलाओं के लिए पेंशन दिया। क्या आपको पता है कि महिलाओं के लिए पेंशन क्यों दिया? शायद आप पत्रकार हैं, हमारे मित्र हैं, जानकारी नहीं होगी। इसी कानपुर में एक पंडित परिवार की तीन सगी बहनें दहेज के चलते पंखे से फांसी लगा करके मर गई थी। कोई नेता नहीं गया, उस समय बीजेपी की सरकार थी। पता चला माननीय धरती पुत्र मुलायम सिंह यादव को कि एक ब्राह्मण परिवार की तीन बहनें दहेज के चलते पंखे से फांसी लगा करके मर गई। एक चिट्ठी लिख करके मरी थी कि हमारे बाप को दोषी ना बनाया जाए। हमारा बाप हम लोगों की पढ़ाई में अपनी जमीन बेच दिया, शादी के लिए अपनी पुश्तैनी मकान बेचने जा रहा है, हमारे बाप को दोषी न बनाया जाए। गए मुलायम सिंह, दर्द हो रहा है पत्रकार साहब, और कहा कि पंडित जी उदास मत होइए, मैं वादा करता हूं कि जिस दिन उत्तर प्रदेश में samajwadiparty की सरकार बनेगी, मुलायम सिंह यादव मुख्यमंत्री बनेगा। अब किसी जात धर्म मजहब की बेटी पंखे से फांसी नहीं लगाएगी। और जब मुख्यमंत्री हुए, माननीय मुलायम सिंह यादव जी ने कन्या विद्या धन के रूप में उस जमाने में बीस हजार रुपया दिया कि वह गरीब बाप उस बीस हजार रुपये में अपने बेटी का हाथ पीले कर लेगा या अपने बेटी को बीए पास करने के बाद आगे तक पढ़ाया पढ़ाएगा। यह मुलायम सिंह और अखिलेश यादव की करनी और कथनी है। ये लोग जो कहते हैं करते नहीं हैं।
बातें की जा रही हैं प्रदेश की सारी सड़कें गड्ढा मुक्त कर दी गई हैं, कहाँ तक सही है? आप तो बहुत दूर से चलकर आए होंगे।
हम तो पूरे देश का दौरा करते हैं, वहीं कह दिया अखिलेश यादव के कथनी करनी में अंतर नहीं है, लेकिन इनके कथनी और करनी में अंतर है। कहीं सड़कें गड्ढा मुक्त नहीं हुई, न सड़कें बन रही हैं, खंडहर हो गया है, लोग आने जाने में लोगों को दिक्कतें हो रही है, अपराध चरम सीमा पर, बहन बेटियों की आबरू लूटी जा रही है। मैं सवाल करना चाहता हूं, आप पत्रकार हैं, क्यों समाजवादियों के मकान पर बुलडोजर चल रहा है? भारतीय जनता पार्टी के नेताओं पर भी बुलडोजर चलना चाहिए। अतीक अहमद के मकान पर बुलडोजर चलेगा? मुख्तार अंसारी के मकान पर बुलडोजर चलेगा? जवाहर यादव प्रयागराज के मकान पर बुलडोजर चलेगा? जोगी जी, ब्रजेश सिंह के मकान पर कब बुलडोजर चलेगा? राजा भैया के मकान पर कब बुलडोजर चलेगा? अरविंद सिंह के ऊपर कब बुलडोजर चलेगा? यह जातिवाद की राजनीति नहीं चलेगी।
किसानों को कुचलने वाले टेनी जी, अभी उनके पिताजी आरोप लगा कि हाँ इन्होंने जो किसानों को कुचला था एक साजिश के तहत कुचला था गाड़ी से, किसान आंदोलन जो लखीमपुर खीरी में हुआ था, बट वहाँ पे अभी मंत्री पद बनाए रखा है बीजेपी ने, तो इस पे क्या कहना चाहेंगे आप?
जी, ये बीजेपी की चाल है। अगर हम मंत्रिमंडल से बर्खास्त कर देंगे तो सारे ब्राह्मण नाराज हो जाएंगे, हम भी नाराज हो जाएंगे और 2022 में अखिलेश के लिए पूरा रास्ता साफ हो जाएगा। इसलिए मंत्रिमंडल से इस्तीफा नहीं दिलवा रहे हैं। यह भाजपा की कमजोरी है। और आप तो देखे होंगे, नतमस्तक होना पड़ा इस देश के प्रधानमंत्री को और किसानों के सामने काला कानून को वापस लेना पड़ा। यह जनता जान चुकी है, जाग चुकी है। हर जात धर्म मजहब के लोग अखिलेश यादव के साथ जिंदाबाद का नारा लगा रहे हैं और 2022 में अखिलेश यादव को मुख्यमंत्री बनने से कोई रोक नहीं सकता, इसलिए कि हर जात धर्म मजहब के लोग चल दिए हैं। पत्रकार महोदय, बहुत बहुत आपको धन्यवाद।
ये थे कद्दावर नेता सुरेंद्र यादव जी। आप देख रहे थे Mau tak, मैं संजय, नमस्कार।